नमस्कार, मैं हूं स्नेहा राय और आप देख रहे हैं next9Life. Karishma Kapoor ने महज 17 साल उम्र में ही अपने अभिनय की पारी शुरू कर दी थी। karishma kapoor ने 90 के दशक में bollywood में कई हिट फिल्में दी है। karishma kapoor अपने समय की बड़ी स्टार रही हैं। karishma kapoor अपने रिलेशनशिप को लेकर भी खूब सुर्खियां बटोरती रही। अजय देवगन के बाद अभिषेक बच्चन के साथ रिलेशनशिप की खबरें मीडिया की चर्चा में शामिल रही। हालांकि बाद में karishma kapoor ने दिल्ली के businessman sanjay kapoor से शादी कर ली। हालांकि दोनों की शादी काफी विवादों में घिरी रही। 10 साल बाद शादी की बदसूरत सच्चाई सभी के सामने आ गई। दोनों अलग हो गए और तलाक की अर्जी दे दी। दोनों ने तलाक के दौरान एक दूसरे पर खूब आरोप लगाए। आइए जानते हैं क्या है दोनों के तलाक की पूरी कहानी। sanjay kapoor से शादी करने से पहले karishma kapoor का नाम अभिषेक बच्चन के साथ जोड़ा गया। मीडिया में खूब खबरें आई कि दोनों की सगाई हो चुकी है और जल्द ही शादी होने वाली है। हालांकि इन खबरों में कोई दम नहीं दिखी और करिश्मा ने साल 2003 में दिल्ली के businessman sanjay kapoor से शादी कर ली। शादी के 2 साल बाद करिश्मा की बेटी समायरा कपूर हुई। इसके बाद साल 2010 में बेटा कियान राज कपूर हुआ। हालांकि बेटे के जन्म से पहले दोनों के बीच कई बार विवाद हो चुका था, लेकिन ये केवल परिवार तक ही सीमित था। बेटे के जन्म के 1 साल बाद करिश्मा और sanjay kapoor ने तलाक की अर्जी दी। इसके बाद दोनों अलग हो गए और तलाक की प्रक्रिया के दौरान दोनों ने एक दूसरे पर गंभीर आरोप लगाए। karishma kapoor ने अपने पति sanjay kapoor के खिलाफ पुलिस में शिकायत तक दर्ज कर दी थी। karishma kapoor ने इंटरव्यू में बताया कि sanjay kapoor उन्हें एक ट्रॉफी वाइफ की तरह ट्रीट करते थे। संजय उन्हें कई बार पीट भी चुके हैं। पीटने के बाद करिश्मा अपने चोटों को मेकअप से छुपाया करती थी। इतना ही नहीं, करिश्मा ने यहां तक कहा था कि sanjay kapoor ने उन्हें हनीमून पर दोस्त के साथ सोने तक को मजबूर किया था। एक लंबी लड़ाई के बाद दोनों ने साल 2016 में तलाक ले लिया। करिश्मा के पिता randhir kapoor इस शादी के खिलाफ थे। रणधीर ने इंटरव्यू में कहा था, हमारे बारे में सभी जानते हैं, हम कपूर खानदान से हैं, हम किसी के पैसों के पीछे नहीं भाग। हमें भगवान ने पैसे के साथ हुनर भी दिया है, जिससे हम सारी जिंदगी पैसा कमा सकते हैं। संजय थर्ड क्लास के आदमी हैं। शादी के बाद भी उनका अफेयर रहा। उनके बारे में पूरा दिल्ली जानता है। फिलहाल के लिए इतना ही। देखते रहे next9Life. Good bye.